नमस्कार मैं हूँ परवीन साहनी और आप देख रहे हैं राजनीती राजनीती में आज बात करेंगे समाजवादी भाद्दुर के नोट फॉर वोट के कालनामे की मिरजापुर में शुरू हुई साथ भहु की महवारत की अखलेश के यूपी हंडड़ पर उगाई के सफर की ग्यारा से पहले सफ़ई में गदर के संकेत की चल्चा करेंगे सबी खबरों पर विस्सा से तो शुरू करते हैं राजनीती चुनाओ पर इनाम आने से पहले ही सेफ़ई वाली सियासत फिल से उबाल मानने लगी इस बार मुलाइम की पत्नी साधना यादव सामने आई है सियासी संगराम के संकेत देते हुए अखलेश पर कई आरोप लगाए और अपने बेटे को राज्य सबा भेजने की भी वकालत कर दी क्या ये ग्यारा माल्च के बाद गदर का संकेत है ग्यारा से पहले ही गदर के संकेत सेर उठाने लगी घर वाली सियासत साधना यारव का सीधा हमला मुलायम की पत्नी ने जाहिर की एरादे सियासी कोला हल में मन पड़ी सैफाई वाली सियासत चुनाव परिणाम से सुनाई देने लगी है मुलायम की पत्नी साधना यारव की सीधा हमला बोलते हुए एरादे जाहिर कर दी है चुनाब परिडाम जो भी हो परिवार वाली सियासत पैर पसारने लगी है मीडिया के सामने खुल कर बोलते विस्तातना ने काफी कुछ संकेत मेरे पिता ने, मेरे नाना ने ये कहा था कि कोई भी काम करो, कोई भी दान करो तो बताओ नहीं, चुपचाप करो लेकिन मुझे लगता है अब वो समय नहीं है कि कोई भी काम चुपचाप किया जाए अब बता के करना चाहिए, गांदी जी ने कहा था कुछ करो तो बता दो तो मुझे लगता है बता के करना चाहिए काम को यह तो वैल्यू नहीं होती इनसान की जो इतना सब कुछ मेरे लिए कह दिया इतनी हिम्बत नहीं पड़ती लोगों की और कोई बात ही नहीं थी हमारी और अखलेश के बीच की कभी आज तक हम लोगे कोई कहा सुनी भी नहीं हुई कभी उसने मुझे जवाब तक नहीं दिया कभी मैंने उसे दूसरा बेटा माना ही नहीं फिर भी लोगों को बड़ा मज़ा आया भावनाओं से बहाओं में साथना पूरे परिवार पर खुल कर बोली और अखलेश पर अफमान का रोप लगा दिया और कहा कि नेता जी के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था शिवपार को साइड लाइन करने पर भी साथना ने सवाल उठा दिया शिवपार जी का जो अफमान हुआ आपको लग रहा है कि वो कितना खराब लगा आप कैसे देख लेख लेख लोग नहीं होना चाहिए था उनका अपमान उनकी गलती ही नहीं थी कि उनकी गलती नहीं थी आ कि बार-बार कहना कि उन्होंने ऐसा कुछ किया कुछ नहीं किया नुन को तो जब अध्यक्ष बनाया गया था तब भी उनको पता नहीं था वो сохранwydd अरो फिन्होंने प्रोह जानरे जो किया इनके साइंसरे व्ا मैं गया ता इंको उसी हमेर योख देना चाहिए था नेटा जी को के अधाष नहीं बनाओ इनको तो कोई बात ही नीहीं होती सुर्पाल में बहुत किया नेटा जी के बहुत काम कि नेटा जीreet doing बह시면 सेवा करी जैसे एक फोटा भाई एक बेटा करता है उस तरीके से करी नेटा भी बहुत प्यार है उनके उपर शुरू शुरू में जब बहुत गरीबी थी तो उन्होंने मतलब किस तरीके से रात काटी है जो जो मतलब दरियां बिछी होती थी उनको योड लेते थे रात को इस तरीके से रात काटी है तो वो व्यक्ति पार्टी के लाइक तो पार्टी मे साथना यादव ने प्रतीक यादव को भी पॉलिटिक्स में लाने की बात कह दी और कहा कि वो प्रतीक को राजिसवा में देखना चाहती है साथना यादव ने परिवार के छगड़े का असर चुनाव परिणाम पर होने की भी बात कह दी कहा कि चुनाव परिणाम पर असर तो पड़ेगा तो चुनाव पर तो करेगा अफेक्ट क्योंकि हम निकले हैं तो सब तरीके के लोग मिले कुछ फेवर के भी मिले कुछ फेवर के नहीं भी मिले तो चुनाव पर तो असर पड़ेगा हम तो देखना अच्छा ही चाहेंगे लेकिन अब जनता बताएगी कि क्या है क्योंकि जो भी था नेता जी का अपमान नहीं करना चाहिए था और सब ठीक था पर उनका अपमान नहीं होना चाहिए था किसी को भी नहीं करना चाहिए था इतनी मुश्किलों से बनाई हुई उनकी पार्टी इतनी जिंदगी भर की मैनत ऐसे में एक बार शान पड़ा सैफ़ाई का संग्राम एक बार फिर सुलकता नजर आ रहा है यूपी के चुनाव परिणाम पर कितना असर पड़ेगा ये तो जल साफ हो जाएगा लेकिन चुनाव नतीजे इस लड़ाई को अलग दिशा में भी ले जा सकते हैं क्या ग्यारा के बाद सैफ़ाई का संग्राम फिर सर उठाएगा फिर रुपो समाचार पस मिरजापुर में मद्दान से पहले बीजेपी उमीदवार पर बड़ा अरोप लगा है और अरोप लगाया है उमीदवार की सास ने अरोप लगाने वाली साथ भी बीजेपी के पूर विधायक की पत्नी है तो अब भहू को टिकट मिला है लगता है साथ बहु की महभारत मजवा में बीजेपी का गणित बिगार देगी मजवा में सास बहु में महाभारत बीजेपी उम्मिद्वार पर बड़े आरोप सास ने लगाया बहु पर प्रतालित करने का आरोप मजवा से बीजेपी उम्मिद्वार है सुचिस्मता मौर्या करोडों की मालकीन और पूर विधायक की पत्नी ने अपने ही इकलोते बेटे और बहु पर बढ़े आरूप लगा दिये पूर विधायक दिवंगत रामचंत्र मौरिया की पत्नी विध्यावती ने अपने बेटे संजे मौरिया और बहु सुचिस्मिता मौरिया पर प्रताणा और संपत्ती हड़पने का आरोप लगाया बहु ने सब उनको सिखाते गए और बेटा करता गया दोनों मिले हुए थे मेरी कोई जट घर में नहीं रखते थे समझे चुनाओ के दोर में हाई प्रोफाइल परिवार का विवाद सियासत में सुर्खियों में है जिस बहु पर आरोप लगे हैं वो मजवा से बीजेपी उम्मिदवार है विद्यावती ने आरोप लगाए क्योंकि बहु ने धोके से संपत्ती हडप ली और कोई हालचाल भी नहीं लिया वो लड़ नहीं है अब पापा जो मजवा से जीते हुए थे बोले कि मोदी का वो है क्या नाम से लहर है विद्यावती ने आरोप लगाया कि करोड़ों की संपत्ती के बाद भी वो बेटी के घर में रहने के लिए मजबूर है आमको बता दें कि विद्यावती की पती सुरगे रामचंत्र मौरिया 1996 में मजवा से बीचेपी विधायक रहे 2007 में बीचेपी ने उन्हें नगर विधान सभा में अपना प्रत्याशी बनाया था लेकिन हार गए अब मजवा से बीचेपी ने उनकी बहु को उम्मीदवार बनाया है ऐसे में कहीं सास के आरोप बहु पर भारी न पढ़ जाएं मिर्जापुर से समाचार प्लस के लिए जैप्रकाश की रिपोर्ट गोरकपur में मददान हो गया लेकिन सपाउमीदवार के काणनामें अभी तक सामने आ रहे हैं गोरकपur ग्रामीन से उमीदवार विजे भाद्दुर्यादव के समर्थकों ने पैसे के साथ साड़िया भी बाटी दो समर्थकों को पुलिस ने गिरिफतार किया गौरकपूर क्रामीर सीट सामने आया सपाउमीदवार का बड़ा कारनामा वोटरों को लुभाने के लिए बाटी साडिया विजय बहातुर यादव का चुनाव आयोग को ठेंगा तस्वीरों में कैद हुई सपाउप्रत्याशी की करामा गौरकपूर जन्पन में छटे चरण में मद्दान हो चुका है लेकिन शहर अभी भी सुर्खियों में है मद्दान से पहले की तस्वीरों ने कई सवाल खड़े कर दिये हैं गौरकपूर ग्रामीर सीट से सपावधायक और प्रत्याशी विजय बहादुर यादव ने और यहां तक की घेरावंदी तक करवा दिया था कि पुलीस या कोई भी अन प्रत्याशी के लोग वहाँ पर आ न सकें और निगरानी में खर्जगर लडगे भी खड़े किये गए थे और बकायदा लिफाफा में पैसे रखके बाटे जा रहे थे जिस पे राम भुगालनी साथ और उनके प्रत्याशी विजय बाहदुर का उनका फोटो भी था और अंदर पैसा भी बकायदा नोट दिखाई भी दे रहा था और यह बहुत गलत काम किया उन्होंने वोटरों को इस तरह से घुमाना अच्छी बात नहीं है 69 बहरादपूर समेत रसूलपूर महलों में सपा प्रत्याशी के समर्थकों ने वोटरों को साड़ी और पैसे बाटे जिस लिफाफे में पैसे दिये गए उस पर बकाइदा प्रत्याशी का फोटो लगा है जिस लिफाफे में पैसा दिया जा रहा है उस पर बड़े सुनेरे अक्षरों में लिखा है यूपी को ये साथ पसंद है अखिलेश और राहुल गांदी के उस लिफाफे पर तस्वी लगी है साथ इसाथ प्रत्याशी विजय बहादुर यादर वस्सपा प्रत्याशी राम हुआल निशाद के भी फोटो लगे है यहां पर बहुत धालले से पैसा बाटा जा रहा था कपड़ा बाटा जा रहा था और यह सब सपा के लोग मिल करके बाट रहे थे जिसमें छोटे-छोटे पारसत भी इसमें लग करके उनका साथ दे रहे थे तीन तारी को रात को रुपया पैसा साड़ी बाटा गया और यह सभी सेक्टरों में हुआ दरिया चक में हुआ पटन में सेक्टर नमबर एक में भी हुआ बीजा बहादूर के जितने समर्द तक थे पैसा साड़ी लेके जो है ओटरों को खरीदने के लिए लुभाने के लिए पैसा बाट रहे थे प्रसासन से इसकी हमने सिकायत की वहाँ दरिया चक में तो लोग आए वहाँ भगदर मच गया पुलिस भी आई मौके पे लेकिन कोई रिस्पांस नहीं मिला साड़ी और पैसा बाट ले दो लोगों को बेली पार की पुलिस ने अरस्पी किया था लेकिन कोई मुकदमा पंजिक्रत नहीं किया गया आखिर किसका दबाव है जो पुलिस कारवाई नहीं कर रही और प्रशाशन आचार सहिता के सरयाम उलंगन के बाद भी शान्त बैठाए गुरगपुर से समाचार प्लस के लिए हरें दूबे की रिपोर्ट अखिलेश यादव ने हल सवा और रैली में यूपी हंडड का बखान कर अपनी पीट थप थप आई जब भी विरोधियों ने कानून विवस्ता पर सवाल उठाए अखिलेश यूपी हंडड को बीच में ले आए लेकिन अब सामने आ रहा है कि यूपी हंडड की गाड़ियों में सवार पुलिस कर्मी उगाई में लगे हैं अखिलेश के ड्रीम प्रोजेक्ट में प्रस्टा चार की धुन खुल गई टाइल हंडड की पोर्ट हमनी ची को पता ही नहीं है कि 100 नंबर से आजकर पुलिस चल लई है और 100 नंबर हमने इस्जिश नियु शूरू किया है पहले कई वार ये शिकायत होती थी और आपने थाने में फोन मिलाये तो फोन lou आ थो फोन ने उटता था आप दिन में, रात में, सुबह, शाम, जब चाओ तब मिला लेना ये फोन उठेगा और घटना इस तल पे 15 और 20 मिन में पुलिस पहुँच करके आपकी मदद करने का काम करेगा CM अखिलेश ने पुरे चुनाव भर टायल हंडेट का ठीडोरा पीटा विरोधियों ने जब भी कानून विवस्ता पर सवाल उठाए, CM ने टायल हंडेट को ठाल बनाया लेकिन पुलिस की हरकते और कानून विवस्ता सुधरती नज़र नहीं आ रही है आए दिन पुलिस की कारे प्रणाली सवालों के घेरे में आ रही है डायल हंडेट गारियों से बजाए, लोगों के सहायता के पुलिस कर्मियों द्वारा धन उगाई के मामले सामने आ रहे है ताजा मामला शावस्ती जिले के एकौना थाना छेत्र का है अनल तिवारी नाम का शक्स घर बनवाने के लिए बालू खरीद कर ला रहा था कि यूपी हंडेट की पी आरवी 2504 पर तैनाद कॉंस्टेबल योगेन यादव ने ट्रेक्टर ट्रॉली को रोग कर 10,000 रुपए की डिमान कर दी और ना तेने पर जेल भेशने की धंकी रिडाली अनल तिवारी ने जैसे तैसे करके 4,000 रुपए दिये तब जाकर वाहन को छोड़ा गया पीट ने उच्छा अधिकारियों को पत्र लिखकर नयाई की गुहार लगाई है ऐसे में CM के तावो से तर UP100 की हकीकत भी कुछ और अलहदा है और कानून वस्था का हाल वैसा का वैसा ही नजर आता है शावस्ती से समाचार प्लस के लिए नावेद अक्तर की रिपोर्ट